नमस्कार साथियों along with all Sumedha Kataria talks की ऊर्जा अपरिमित श्रृंखला जो कि आत्मान्वेषण की यात्रा है, कुछ मेरी, कुछ आपकी। आज ये यात्रा पचासवें मील पत्थर पर पहुँच गई है। ये आपके स्नेह और साधुवाद का संबल है। आपका बहुत बहुत आभार। आए, ठहरे और रवाना हो गए। ज़िंदगी क्या है, सफ़र की बात है। यात्रा से जुड़ी है तैयारी, यानी packing. आज का पॉडकास्ट packing, सहेजने, समेटने, सफ़र के लिए तैयारी को समर्पित है। किसी भी ट्रेवल प्लान के साथ जुड़ा होता है उत्साह, excitement, कहीं किसी अपने से मिलने का उत्साह, कहीं नए स्थान पे जाने की खुशी, प्रोफेशनली बेहतर किसी मुकाम को पाने के लिए ऑफिशियल टूर भी अक्सर अच्छे लगते हैं। इन सब के लिए अपरिहार्य, अनअवॉइडेबल है packing. मुझे ये काम थोड़ा टेढ़ा लगता है, चैलेंजिंग, बहुत सोचना पड़ता है, ओरिएंटेशन बनानी पड़ती है हर प्रहर की क्या-क्या चाहिए होगा, कब फॉर्मल, इनफॉर्मल, रूटीन अवसर के लिए। और हर छोटी बड़ी ज़रूरत का सब कुछ रखने की सोचते हैं तो सामान एकदम ज़्यादा लगने लगता है। कम करने की कवायद करते हैं तो अक्सर होता यह है कि वही चीज़ ही ज़रूरी महसूस होती है जो निकालना चाहते हैं। और दूसरी ओर एहतियातन हमारी ये आदत कुछ एक्स्ट्रा रखने की हमारे बैग्स को भारी भरकम बना देती है। Packing वास्तव में हमारी एफिशिएंसी का इम्तिहान होता है और कैसे की जाती है उसी से गुमान होता है कि हम वेल ऑर्गेनाइज्ड हैं या नहीं। ये कुछ उसी तरह का आईना है जैसा हमारा कबर्ड। हम ढीले ढाले हैं या चुस्त दुरुस्त, अनुशासित हैं या नहीं, मेटिकुलस हैं या कैलस, ये हमारी कबर्ड से पता चलता है या हमारी packing से। Packing से पहले अपनी यादाश्त पे सब डालने की आदत packing के लिए खराब साबित होती है, क्योंकि पैक करते हुए जो फैलाव होता है भांति भांति का, उसमें हमारी मेमोरी हमें धोखा दे सकती है, मूड हावी हो जाता है। इसलिए अच्छा रहता है कहीं भी जाने से पहले चेक पॉइंट्स बनाना और उन्हें टिक करते जाना। Packing काफी थकाने वाली एक्सरसाइज है क्योंकि बहुत फोकस के साथ करनी पड़ती है, हंड्रेड परसेंट होके, वरना जो असुविधा बाद में होती है वो किसी भी प्लेजर या ऑफिशियल ट्रिप का सुकून खतरे में डाल सकती है।
अच्छा रहता है जो हम रोज़मर्रा में प्रयोग करते हैं उन चीज़ों का मिनी स्टॉक तैयार रखना। ट्रैवल रिस्ट्रिक्शंस के मद्देनज़र और भी ध्यान से रखना पड़ता है साजो सामान। सिक्योरिटी चेक के बाद कितना रिलीव्ड महसूस करते हैं हम, ये निर्भर करता है हमारी एजिलिटी और कॉन्शियस एफर्ट पर। अच्छा पैक्ड बैग सफ़र की थकान दूर कर सकता है और चैन से आउटिंग की खुशी जीने को तैयार। पर पैकिंग के साथ थोड़ा भय भी जुड़ा रहता है कि कहीं हमारी कोई बेशकीमती चीज़ इधर उधर ना हो जाए, खो ना जाए हमसे। पैकिंग अपने आप में कोई पॉजिटिव वाइब्स देने वाला शब्द नहीं है। बड़ा मुश्किल काम होता है ट्रांसफ़र होने पे पैकिंग का, क्योंकि हम सिर्फ़ सामान ही नहीं पैक कर रहे होते, हम खट्टी मीठी स्मृतियों को भी पैक कर रहे होते हैं, जो नई जगह पहुंचकर अनपैक भी होती हैं, कभी कचोटती हैं, गुदगुदाती हैं, कभी नॉस्टैल्जिक करने का मादा रखती हैं। We look before and after and pine for what is not. बच्चों को जब पहली बार हॉस्टल जाने के लिए पैकिंग करनी पड़ती है तो कितनी तरह के मिक्स्ड इमोशन से गुजरना पड़ता है। घर छोड़ने का दुख, नई जगह का डर, नए परिवेश की excitement भी। पैकिंग की एक और किस्म है मौसम के अनुसार पैकिंग। सर्दियाँ गुजर रही हैं, गर्मियों का आगमन हो रहा है, तो it's like speed the parting and welcome the coming guest. धोकर, तह कर, सहेज कर, समेटना और निकालना, धूप में डालना, सजाना, इस जहमत को ना तो डिले किया जा सकता है, पोस्टपोनमेंट के चांसेस बहुत कम हैं। बस अपने को तैयार करना पड़ता है एक्टिव मोड में लाने के लिए। कई कपड़ों के साथ तो आह भरे एहसासात जुड़े होते हैं, क्योंकि हमारे भीतर का नेवर से डाई एटीट्यूड हमें हमेशा उम्मीद देता है कि अब की बार वो ड्रेसेस ज़रूर फिट आ जाएँगी जिन्होंने बीते कल में पैक किया था, या ये कि बेटर नेक्स्ट ईयर। आज जैसा करेंगे पैक, आने वाले मौसम के बदलाव में इतनी ही जहमत कम या ज़्यादा होगी। माना कि थोड़ा हमारी एनर्जीज के लिए चुनौतीपूर्ण होता है, हमारे समय पे बड़ा सा तकाजा, पर सोचिए कितना डल सा हो जाता अगर ऐसा ना होता। वैरायटी का सुख मौसमों की ही then है। क्या हुआ जो एक आध दिन भारी सा पड़ता है हम पर।
Packing अनपैकिंग की प्रक्रिया ही हमें रूबरू करती है हमारी क्लटर के प्रति क्या प्रवृत्ति है उसको लेकर। अपार अपार भंडार गर्म सर्द पहनने ओढ़ने के कपड़ों को हम अपनी ज़रूरत के अनुकूल प्रयोग कितना करते हैं और हमारे पास स्टॉक कितना है, ये स्टॉक चेकिंग इसी प्रक्रिया से ही सुलभ होती है। और अक्सर हमारे लिए भी ये शॉकिंग होता है कि कितनी सारी चीज़ें विशेषकर हम साल भर में लाए ही नहीं प्रयोग में, तो सीधा सा मतलब है हमें उनकी ज़रूरत नहीं और बेहतर होगा हम उन्हें किसी ज़रूरतमंद को दे दें जो सच में उनका मूल्य और कदर दोनों महसूस सकें और उन्हें प्रयोग कर सकें। Packing अनपैकिंग की प्रक्रिया क्लियर द क्लटर का नायाब माध्यम है। जीने का सामान जब हो जाता है ज़रूरत से ज़्यादा तो खुशी नहीं, स्ट्रेस देने लगता है और इसे खतरे की घंटी की तरह लेकर कार्रवाई करना चाहिए। साथियों, आते जाते हम खाली हाथ हैं, पर पूरा जीवना हमारा सामान इकट्ठा करने, सहेजने, समेटने, packing अनपैकिंग की गाथा है। मुट्ठी भर खाक से जीस्त का सामान, रेत के दूधे पर शीशे का मकान। ना हो चाहे पल की भी खबर, पर आम सा जीवन जीने के लिए भी सामान तो सब चाहिए, हर प्रहर के लिए, हर सुख के लिए, हर सुविधा के लिए, अपनी खुशी और सुकून के लिए। और ये कोई मायावी बात थोड़ी ना है। ठोस डे टू डे की जरूरियात में हर छोटी बड़ी चीज मायने रखती है। अनुभव के साथ packing एक्सपर्ट भी हो जाते हैं हम। मुझे ऐसा लगता है साथियों, थोड़ा सा उत्साही रवैया packing के प्रति होना चाहिए, क्योंकि ये एक दिलचस्प प्रोसेस है और सफर के साथ जुड़ी हर खुशी उत्कंठा की ऑरा का सॉलिड स्वरूप है packing. अपने कमेंट्स से जरूर अवगत करवाइएगा। जल्द ही फिर मिलेंगे। जय हिंद।